तोड़ी बिगडी परसो हां तो आए पर वो हमको तो वही लगता था कि चलो थोड़ा स्टेविल होके जाएंगे बट अचानक हमारे लिए बहुत करीब से हम उनको जानते हैं और मैं बहुत कह सकता हूं के इतना बड़ा देश भग इतना पैशन कंट्री के लिए और हर परसन जो उनसे जोड़ता था उनके साथ उनका एक जो परसनल रैपो होता था जिस तरह वो एक एक का खयाल रखते थे परसनली वो ऐ ऐसे ही नहीं सहारा परिवार कहते हैं हम लोग हम उस संस्ता में 6-6 साल टॉप लेविल पर काम कर चुके और आपको बता सकते हैं कि जब वो अपनी संस्ता को एक परिवार कहते दें तो सच में परिवार की तरह चला जो कि आज का जो दिन है यह बहुत दुखत दिन है चोंकि भारतिय उद्योग जगत में जिस तरह से उन्होंने अपनी मेहनत के बल पर बहुत निश्ठा के बल पर नीचे से बिलकुल स्क्रैच से जिरो से उन्होंने अपनी यात्रा शुरू की थी गुरकपूर से और इतने हाइट पर वो गए मैं कहूंगा कि हाइली स्प्रीचूल परसन थे वो बहुत अधिक आध्यात्मिक थे बहुत अधिक राष्टवादी थे ये बात अलग है कि उतार चड़ाओ हर व्यक्ति की जंदगी में आता है और मैं उन चुनिंदा भागिशालियों में से हूँ ट्विटर पे जिसको वो फॉलो करते थे ट्विटर पे वैसे तो उनके एक्स अब नाम है कंपनी का हजारों फॉलोवर्स उनके ट्विटर पे थे लेकिन वो जिन 317 लोगों को फॉलो करते थे उनमें मैं भी एक हूँ और मेरा नाम चेतन उपाध्या है मैं बनरस में रहता हूँ सत्या फांडेशन नाम से एक संस्त चलाता हूँ जब वो तिहार जिल में थे तब भी मैं उनसे मिलने के लिए गया था और मैं इतना कह सकता हूँ कि यह जो उनका निधन है बहुत अप्रत्याशित है और मेरे लिए व्यक्तिगत तोर पर मतलब जैसे मुझे लगता है कि मैंने अपना अभिभावक खो दिया है मैंने अपना गर्जियन खो दिया है